हे दोस्तों नमस्कार मैं आना मैं आरियन जैस्वाल और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे योट्यूब चैनल डियर गुरुजी पर यार आज का जो यह वीडियो है यह बिसिकली यूपी ट्रिपल सी वीडियो आलों के लिए है और चितने भी लोग कासी दिन से परि मैंने सब कुछ बताने वाला हूँ कौन सा प्रेटिस सेट आपको लगाना है कौन सी किताब आपको पढ़नी है अगर आपको सिर्फ आपने यूपी ट्रिपल सी वीडियो को फर्म भरा है तो आपको क्या करना चाहिए यह साइट लिए आज मैं आपको इस वीडियो पर बता आया है कि एक्जाम डेट जो है वह नौवंबर में करवाEM सकते हैं लेकिन नौवंबर के पहले नहीं होगा तो यह समझ लो कि expected लिखने का मतलब यह है कि 15 दिन पहले भी हो सकता है 15 दिन बाद भी हो सकता है लेकिन यह समझो कि अगर आफ सोचो कि अगले मैंने सेजंबर में हो जाए इड्मिट कार्ड आगया तो ऐसा कुछ नहीं वह रहा है कि यह सब इसक्वार्ट करें नहीं होने वाला है उसके बाद अगलических तो प्रियोर्टि को अने जाहिए अगर आपके पास दो महने हैं तो इस एक्जामनेशन को कैसे आप इसी त्यारी करें कि आपका जो एक्जामनेशन है वो अच्छे से क्लियर हो जाए बस आपका सेलेक्शन हो जाए बहुत ही अच्छा पोस्ट होता है बहुत ही सहली होती है तो हम सब चाहते हैं कि अगर आप यूपी के रहने वाले हैं और आपको यूपी गौर्मनेशन जॉब मिल जाती है तो कितनी अच्छी बात रहेगी तो आज हम इसी बात पर डिसकसन करेंगे कि अगर आपने इसका फॉर्म भरा है तो कैसे क्या आप टार्गेट लेके चलेंग किस चीज को ज्यादा पढ़ेंगे इस चीज को कम पढ़ेंगे यह सब चीजे इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे इस एक्जाबनेशन को कौलिफाई कर सकते हैं जैसे आपको क्या पढ़ना है कौन सा प्रेक्टिस सेट यूज करना है जो मैं अपने चैनल पर प्रेक्टिस सेट करता हूं जो सौल करवाता हूं वह कौन सा प्रेक्टिस सेट है यह साई चीज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं तो प्लीज वीडियो को इत्तु सा भी इसके मत कीजिएगा हमाय साथ जुडे रहो मैं आपको सब कुछ इस वीडियो में आगे और रिजनिंग भी तरचार है किस पर ना देना है रिजनिंग पर क्योंकि आप सब को पता है सिर्फ तीन पोर्षन आने वाले हैं रिजनिंग, हिंदी, और आपका जीके, और जीके, और जीएस यह है GK and GS को समझ गए दोस्तों थर्ड नमबर पर प्रियोर्टी दे नहीं है GK and GS को ऐसा मैं क्यों कहता हूं आपको सब कुछ बता रहता हूं देखो सब्सक्राइब करके हैं यही सेम हालत ही होने वाला है अगर आप पढ़के गए हो तो वहां पर आपको यह सारी चीजिगे दिखने वाली है कि क्या बोलते हैं कि आपने जो पढ़ाई की है आपने जो चीजे पढ़ी हुई है वही साथ चीजे आपके इत्राम में आ रहा है पर चुछ जाओ तो कोई चीज ढूड़ना हो तो कैसे ढूड़ोगे बस उसी तरह यह भी इसका बीपढ़ लो कुछ भी पढ़ लो तिहां पर अगर आप चाहोगी मैं पूरा पढ़के जाना हूं तो यहां पर मेरा 90 परसेंट कुछ जाएगा 95 परसेंट कुछ जाएगा तो ऐसा नहीं होने वाला है आपकी बहुत अच्छी तयार है बहुत अच्छा पढ़ने हैं तो आपका जाकर यहां पर 75-80 परसेंट किसी का 80 के उ पर नहीं फसने वाला आप कितना भी पढ़के जाओ इसलिए मैं कह रहा हूं कि 50-50 जो यह 100 नंबर के स्टार्टिंग और हिंदी का है इस पे आप ज्यादा ध्यान दो क्योंकि 50-50 यहां पर ऐसा तो है नहीं कि आप इसमें ज्यादा नंबर लाओगे तो आपको यहां पर प तो मैं अपने चैनल पर इसमया रिज्णी के जो चैट्र से वो पढ़ा रहा हूं इसके साथी साथ हिंदी के और रिज्णी के और जी किया जाएगा आपको यूट्यूब पर क्या जानकर बिल सकती है तो रिजिनिय का चैप्टर मैं पढ़ाएंगा हूँ इन दो महीनों के पहले पहले आपका पूरा करवा दूँगा, इसके अलावा हिंदी हो गया, रिज्निय हो गया और जीगे जीए, इसका प्रेक्टिक सेट मैं प्रोवाइड करवाएंगा, पढ़ दे करवा रहा हूँ, 35- परवा चुगा हूँ अभी आपको पड़े जो प्रैक्टिस से हो तो मिली रहे हैं इसके साथ ही साथ अगर आप हिंदी और जीगी जीए से चैप्टर वाइस पढ़ना चाहते हैं तो देव जीगी ट्रिक नाम से एक चैनल है कल में साथ लाइब आया थे देव कुछ भाजी उ पर आपको जो एक्जाम है वो क्रैक हो जाए तो वह चीज़ बताऊंगा आपको बहुत नहीं बुरूंगा छोटी छोटी चीज़ बताऊंगा कि आप कौन से किताब पढ़ें कौन सा प्रैक्टिस सेट पढ़ें और कौन सा प्रैक्टिस सेट मैं अपने इस चैनल पर अप् यहां पर आपको मिलने वाला है देखिए यह बिलकुल आपका जो इजान होने वाला है वीडियो का और ग्राम विकास अधिकारी ग्राम पंचारी समाज कल लिया पड़िच्छक इस पर रिलेटेड ही बिलकुल लेटेस्ट पैटन बनाये गया है और यहां पर सब कुछ आपको यह च्छ बढ़कर करने तो यहां पर सब्सक्राइब को कर सकते हैं और सारी बुप का लिंक में ने डिस्स्न में दे रखा है हौनाइन भी खरी सकते हैं और अप तो बहुत आसाई से किसी भी मार्केट में कोई सी पी दुगान पर इंु जाए गी इसके लागए कि बात करने प्रेक्टीषेट की बहुत लोग और रहते हैं लिफावे लोगो चले में प्रेक्टीषेट की ने थैंट sas Çalgρχा मस्यट democrat प्रेक्टीषेट इसको तो मैं आपको solve भी करवा रहा हूं लेकिन जो लोग खहिदना चाते हैं खहिद करके solve करना चाते हैं तो वो इसको खहिच सकते हैं और इन दोनों प्रैक्टिस एड की खासियत क्या है कि जो भी प्रैक्टिस एड आते हैं वहाँ पर question को को एक्स्प्लेंड किया गया है तो बहुत ही अच्छी दोनों प्रेक्टिस है आप कोई भी एक यूज कर सकते हैं अगर आपको ज्यादा प्रेक्टिस स्रेट करने हैं तो आप इन दोनों को अलग अलग खरी सकते हैं के लावा मैं नहीं जानता हूं कि और भी कोई अच्छा प्रेक्टिस है यह दोनों मुझे बेश्ट लगें और यहीं दोनों से मैं आपको सौल्प करवा ही रहा हूं तो यह साथ चीजे जो आप क्यानना चाहते थे मैंने आपको बता दिया अब क्या करनी भाई तो आपको सब आपको समझ में आ गया होगा अगर अब अब भी आपके अंदर दिमा में कोई डाउट बच रहा हो तो आप कमेंट करके हेमं को टेलेग्राम में सब्समूर्ण करके कहीं ब्या दाउट क्लीर कर सकते हैं और आज कि वीडियो को मैं यहीं पर सवाव्ञें सब्साइब करता और आप उसी time उसको solve कर लो जिससे आपके पास अगर मैं दिन बन में 2 या 3 upload कर रहा हूं तो आपको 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 आसमना time होना चाहिए कि सबाप एक साथ अगला अगला time पो इसको solve कर ले नहीं तो एक साथ बैठके तीनों solve करोगे तो आपका demand थोड़ा सा disturb हो सकता है इसलि जरू करिएगा और आपको यह वीडियो पसंद है तो प्लीज वीडियो को लाइक करो शेयर करो और हाँ नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब किना मज़ जाएगा अब इक लिए बाबाय टेक केर जैहिन